नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
महाराष्ट्र ने मांगी हर दिन 20 लाख वैक्सीन। महाराष्ट्र में कोरोना संक्रमण के मामले बढ़ रहे हैं, दूसरी तरफ वैक्सीनेशन की रफ्तार भी बढ़ाई गई है। बता दें, महाराष्ट्र में अब तक 45 लाख लोगों को कोरोना वैक्सीन दी जा चुकी है। वहीं हर दिन तीन लाख लोगों को वैक्सीन दिया जा रहा है। महाराष्ट्र के स्वास्थ्य मंत्री राजेश टोपे ने कहा, हम इस कोशिश में हैं कि लोगों को उनके घर के पास ही वैक्सीन की सुविधा मिल जाए। हमने हर दिन 20 लाख वैक्सीन की मांग रखी है। हमें बताया गया कि कल 9 लाख कोविशील्ड वैक्सीन मिलेगी। हमारा लक्ष्य है कि खतरे वाले समूहों को तीन महीने के अंदर वैक्सीन लगा दी जाए। Jharkhand में अपनी सुरक्षा अपने हाथ अभियान शुरू। मुख्यमंत्री hemant Soren ने सोमवार को Jharkhand विधानसभा परिसर से अपनी सुरक्षा अपने हाथ राज्यव्यापी जागरूकता अभियान का शुभारंभ किया। बता दें, इस मौके पर मुख्यमंत्री ने जागरूकता रथ को हरी झंडी दिखाकर किया। बताया गया कि अपनी सुरक्षा अपने हाथ अभियान 22 मार्च से 25 मार्च 2021 तक राज्य के 14,500 स्कूलों में चलाया जाएगा। इस अभियान के तहत स्कूलों में अध्ययनरत बच्चों को साफ सफाई, मध्याह्न भोजन तथा शौचालय प्रबंधन एवं स्वच्छता से संबंधित सभी पहलुओं पर व्यापक रूप से जानकारी दी जाएगी। बता दें, जागरूकता रथ के माध्यम से बच्चों को सरकार के दिशा निर्देश एवं गतिविधियों के बारे में भी बताया जाएगा। अनल दास समेत सत्रह हार्डकोर नक्सलियों के खिलाफ चलेगा देशद्रोह का मुकदमा। Jharkhand में सत्रह हार्डकोर नक्सलियों के खिलाफ देशद्रोह का मुकदमा चलेगा। इनमें एक करोड़ के इनामी नक्सली अनल दा, पच्चीस लाख के इनामी नक्सली अजय महतो समेत अन्य उग्रवादी शामिल हैं। राज्य सरकार ने इनके खिलाफ देशद्रोह का मुकदमा चलाने की स्वीकृति दे दी है। आपको बता दें कि गिरिडीह के उपायुक्त राहुल कुमार सिन्हा ने इनके खिलाफ देशद्रोह का मुकदमा चलाने के लिए राज्य सरकार से अनुमति मांगी थी। कंप्यूटर ऑपरेटरों को लेकर सरकार ने लिया बड़ा फैसला। सरकारी कार्यालयों में सेवा दे रहे कंप्यूटर ऑपरेटर को लेकर सरकार ने बड़ा फैसला किया है। बता दें, अस्थायी तौर पर सेवा देने वाले कंप्यूटर ऑपरेटर को हटाने की बजाय सरकार अब उन्हें परमानेंट करने जा रही है। सोमवार को Jharkhand विधानसभा में सरकार की ओर से कहा गया कि राज्य में जितने भी computer operator काम कर रहे हैं वे आगे अपना काम जारी रखें, उनके बदले कोई दूसरा कर्मी बहाल नहीं किया जाएगा। computer operator के रूप में काम करने वाले युवकों को अगर सेवा देते हुए 10 साल पूरा हो गए तो सरकार उन्हें अस्थायी तौर पर नौकरी में बहाल करेगी। Jharkhand में रह रहे 22 विदेशी नागरिकों को नोटिस। वीजा की वैधता फेल होने के बावजूद राज्य में विदेशी नागरिक रह रहे हैं। ऐसे विदेशी नागरिक को केंद्रीय गृह मंत्रालय से जारी दिशा निर्देश के आलोक में नोटिस जारी कर दिया गया है कि वे तत्काल भारत छोड़ दे। हालांकि वीजा की वैधता फेल होने के बाद अधिकतर विदेशियों ने Jharkhand पुलिस को यह जानकारी दी है कि उन्होंने वीजा अवधि बढ़ाने, लॉन्ग टर्म वीजा देने के लिए आवेदन दे रखा है।
गौरतलब है कि पिछले दिनों राज्य सरकार ने केंद्रीय गृह मंत्रालय को पत्राचार कर यह जानकारी दी कि रांची और रूस व जापान के दो नागरिक लापता हैं। इनके अलावा चार बांग्लादेशी सहित पाँच विदेशी नागरिक ने आधार कार्ड बनवा लिया है। सीएम हेमंत के सामने सरकार हिलाने की चुनौती। jharkhand cm hemant Soren के Jharkhand विधानसभा में मौजूदगी के बीच झारखंड मुक्ति मोर्चा के विधायक लोबिन हेम्ब्रम ने कहा कि शर्म आती है कि हमें अपनी सरकार में ही काम के लिए लोगों की बात सुननी पड़ती है। उन्होंने चेताते हुए कहा कि लोगों की समस्याओं का निदान न हुआ तो वे सरकार हिलाकर रख देंगे। बता दें, सोमवार को सत्तारूढ़ पार्टी झारखंड मुक्ति मोर्चा के बोरियो विधायक लोबिन हेम्ब्रम के तेवर बेहद तल्खे दिखे। Jharkhand विधानसभा में लोबिन जमकर गरजे। उन्होंने गोड्डा में 26 आंगनबाड़ी सेविका सहायिका के चयन संबंधित मामले में सरकार को जमकर घेरा। कोरोना संक्रमण रोकने को फिर बनेंगे कंटेनमेंट जोन। राज्य में एक बार फिर कोरोना वायरस के बढ़ते संक्रमण को देखते हुए वही गतिविधियाँ आयोजित की जाएगी जो शुरू में इसे रोकने के लिए आयोजित की जा रही थी। बता दें, कोरोना संक्रमण के नियंत्रण के लिए एक बार फिर राज्य में सघन निगरानी चलेगा। इसके तहत containment zone, micro containment zone, cluster आदि की पहचान कर कॉन्ट्रैक्ट ट्रेसिंग की जाएगी तथा विशेष जाँच अभियान चलाया जाएगा। स्वास्थ्य सचिव के के सोन ने सभी उपायुक्तों को सोमवार को इस संबंध में विस्तृत दिशा निर्देश जारी कर दिए। बता दें, स्वास्थ्य सचिव ने सभी उपायुक्तों को संक्रमण की रोकथाम हेतु सघन निगरानी तथा कॉन्ट्रैक्ट ट्रेसिंग गतिविधियों को उच्च जोखिम वाले क्षेत्रों में केंद्रित करने को कहा है। कोरोना रिपोर्ट नहीं मिलने पर सेना बहाली अभ्यर्थियों ने किया हंगामा। सोमवार को सदर अस्पताल में सेना बहाली में शामिल होने आए उम्मीदवारों ने जमकर हंगामा किया। बता दें, उनका कहना था कि बहाली के लिए कोरोना टेस्ट रिपोर्ट अनिवार्य है। शनिवार को ही सौ से अधिक अभ्यर्थियों ने कोरोना टेस्ट के लिए सैंपल दिए थे, लेकिन अब तक रिपोर्ट नहीं मिली है। सदर अस्पताल वाले रिपोर्ट के लिए रिम्स जाने को कह रहे हैं। वहीं रिम्स जाने पर वहां से कहा जा रहा है कि सदर अस्पताल में ही कोरोना की रिपोर्ट मिलेगी। इस कारण मोराबादी मैदान में चल रहे सेना बहाली में घुसने नहीं दिया जा रहा है। नौ हजार स्कूलों में चॉकलेट और टी शर्ट बांटने में हुई गड़बड़ी की होगी जांच। सरकार ने विधानसभा में यह माना है कि 2016 के स्थापना दिवस कार्यक्रम के दौरान 35 लाख टॉफी और 5 करोड़ के टी शर्ट बांटने में गड़बड़ी हुई है। वहीं टैक्स चोरी भी हुई है। कुड्डू फैब्रिक्स लुधियाना ने टी शर्ट खरीद में रोड परमिट नहीं लिया। अब इसके लिए पंजाब सरकार से अनुरोध किया है। सरकार ने पंजाब सरकार से कुड्डू फैब्रिक्स द्वारा टी शर्ट खरीद की विवरण मांगा है। Jharkhand में 110 नए केस मिले हैं, जो रांची से 46, बोकारो दो, देवघर चार, धनबाद नौ, पूर्वी सिंहभूम अट्ठाईस, गुमला छः, हजारीबाग एक, जामताड़ा दो, खूंटी एक, कोडरमा एक, लातेहार दो, रामगढ़ दो, साहेबगंज दो, सरायकेला तीन, पश्चिमी सिंहभूम से एक मरीज मिले हैं। Jharkhand में कुल मौत की संख्या एक हज़ार संतानवे है, वहीं एक्टिव केस सात सौ छियानवे है। भारत में चालीस हज़ार छः सौ ग्यारह नए संक्रमित मिले हैं। भारत में कुल मौत की संख्या एक लाख साठ हज़ार दो सौ है, वहीं एक्टिव केस की संख्या तीन लाख बयालीस हज़ार तीन सौ चौवालीस है।
Jharkhand विधानसभा की हो 120 सीटें, संजय सेठ। रांची के सांसद संजय सेठ ने लोकसभा में कहा कि Jharkhand राज्य का गठन हुए 20 बरस हो गए हैं। मूल रूप से Jharkhand बिहार से अलग होकर बना था और यहाँ इक्यासी विधानसभा सीटें हैं। राज्य गठन के 20 वर्ष बाद राज्य की आबादी बढ़ी। अब आवश्यकता है कि यहाँ विधानसभा की सीटों में बढ़ोतरी की जाए। उन्होंने सोमवार को लोकसभा में कहा कि वह अध्यक्ष को बताना चाहेंगे कि इसके लिए Jharkhand सरकार ने एक कमेटी का भी गठन किया था। उक्त कमेटी ने 4 जुलाई 2005 को राज्य में विधानसभा की सीटों को बढ़ाने से संबंधित एक रिपोर्ट तत्कालीन राज्य सरकार को दी थी, जिसमें राज्य में विधानसभा की सीटें बढ़ाकर डेढ़ सौ करने का प्रस्ताव तैयार किया गया था। खेल के क्षेत्र में बेहतर कार्य कर रही है राज्य सरकार, मुख्यमंत्री। मुख्यमंत्री hemant Soren ने कहा कि पिछले दिनों राज्य सरकार ने Jharkhand के खिलाड़ियों को सीधी नियुक्ति दी है। Jharkhand में खेल और खिलाड़ियों को आगे ले जाना राज्य सरकार की प्राथमिकता है। खेल के प्रति उत्साह और उमंग इस प्रदेश में विगत कुछ वर्षों से चरम पर है। हमारी सरकार खेल के क्षेत्र में बेहतर काम कर रही है। आज यहाँ देश के 28 राज्यों से पहुँचे खिलाड़ियों का उत्साह देखकर खुशी हो रही है। कृषि बिल और महँगाई पर विशेष चर्चा के दौरान भाजपा का हंगामा। Jharkhand विधानसभा में सोमवार को कृषि बिल और महँगाई पर चर्चा होने वाली थी, लेकिन भाजपा विधायकों के हंगामे के कारण इस पर चर्चा नहीं हो सका। बता दें, भोजनावकाश के बाद जब इस मसले पर चर्चा शुरू हुई तो भाजपा के विधायकों ने यह कहते हुए विरोध करना शुरू किया कि आखिर सदन में किस कृषि बिल पर चर्चा हो रही है, स्पष्ट करना चाहिए। कृषि बिल और महँगाई पर भाकपा माले के विधायक विनोद सिंह ने अपनी बात जरूर रखी, लेकिन भाजपा विधायकों के हंगामे में उनकी आवाज़ दब गई। सिमडेगा के सभी शिक्षक 15 अप्रैल तक दो निरक्षर व्यक्ति को साक्षर बनाए उपायुक्त। सिमडेगा उपायुक्त सुशांत गौरव ने सोमवार को समाहरणालय सभा कक्ष में पढ़ना लिखना अभियान के तहत जिले के सभी निरक्षर व्यक्तियों को साक्षर बनाने की दिशा में शिक्षा विभाग के अधिकारियों के साथ बैठक की। उन्होंने कहा कि जिले में तीन हजार शिक्षक शिक्षिकाएँ हैं। पंद्रह अप्रैल तक सभी शिक्षक दो निरक्षर व्यक्ति को नाम लिखने तथा बुनियादी रूप से साक्षर बनाए। जो व्यक्ति शिक्षा से वंचित है उन्हें साक्षर बनाना है। इस अभियान के तहत कोई भी व्यक्ति निरक्षर की श्रेणी में न रहे। सभी प्रखंडों के निरक्षर को चिन्हित करें। उन्होंने कहा कि प्रखंडवार लक्ष्य दिया गया है, लेकिन मंशा यह है कि निरक्षर व्यक्ति अपना नाम लिख सके, कोई उन्हें बहला फुसला कर अंगूठा का निशान लेकर उनसे ठगी न कर सके। Jharkhand हॉकी ने चंडीगढ़ को सात जीरो से हराया। राष्ट्रीय सब जूनियर पुरुष हॉकी चैंपियनशिप में Jharkhand टीम ने हॉकी चंडीगढ़ को क्वार्टर फाइनल में सात जीरो से पराजित कर सेमीफाइनल में प्रवेश किया। इस चैंपियनशिप का आयोजन हरियाणा के जींद में सत्रह से पच्चीस मार्च तक आयोजित है। ग्यारहवीं हॉकी इंडिया राष्ट्रीय सब जूनियर पुरुष हॉकी चैंपियनशिप में Jharkhand टीम ने हॉकी चंडीगढ़ को क्वार्टर फाइनल में सात जीरो से पराजित कर सेमीफाइनल में प्रवेश किया।